दोस्तों बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनका सपना बहुत ही बड़ा होता है, वो इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, वो मेडिकल करना चाहते हैं और वो देश में जितनी बड़ी बड़ी पोस्ट है ना उन पर जो है ना जाना चाहते हैं। इसके लिए वो क्या करने की सोचते हैं, वो सोचते हैं कि मैं टेंथ के बाद क्या करूँगा, कोचिंग। लेकिन बीच में क्या आ जाता है देखिए,
है पैसा, क्या बात है, क्या चीज़ है पैसा।
पैसा ही पैसा होगा।
समझ गए क्या आ जाता है, पैसा, ठीक है ना, बीच में आ जाता है पैसा। तो इस बात की भनक जो है ना अशोक गहलोत जी को लग गई। कौन है वो? मुख्यमंत्री अशोक अशोक गहलोत जी को लग गई। उन्होंने सोचा अरे बाबा ऐसा कुछ हो रहा है क्या, इससे तो जो होशियार बच्चे होंगे ना उनको क्या हो जाएगा, वो पीछे रह जाएंगे, वो जो है ना बड़ी बड़ी पोस्ट पर जा ही नहीं पाएंगे। तो फिर उन्होंने सोचा कि कुछ तो करना पड़ेगा। तो फिर इन्होंने कुछ नहीं बहुत कुछ कर लिया ऐसे बच्चों के लिए। क्या किया है, बहुत ही बड़ा किया। क्या किया है देखिए, मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। जी हाँ, यह कोचिंग योजना अशोक गहलोत जी ने ला ली। क्या है? मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। इसके तहत होगा क्या, इसके तहत क्या होगा, ऐसे बच्चे जो कोचिंग के लिए आई I T J E E हो गया या फिर नीट हो गया उसके लिए बाहर जाते हैं, तो फिर उनको जो है ना पचपन हजार पचपन हजार से सत्तर हजार तक पैसे दिए जाएंगे, ठीक है ना। यदि वो प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान में जाता तो उसको सत्तर हजार जो है ना दो साल में एक बार दिए जाएंगे, या फिर उसको छोड़कर किसी भी दूसरे कोचिंग में जाता है तो उसको पचपन हजार दिए जाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ यदि वो अपना घर छोड़कर दूसरी जगह रहने जाता है, दूसरी सिटी में रहने जाता है, तो साथ ही साथ उसको चालीस हजार रहने खाने के भी दिए जाएंगे। मतलब यदि आप प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान में जाते हो तो आपको जो है ना एक लाख और दस हजार साल के मिलेंगे, दो साल में एक बार मिलेंगे। और यदि दूसरे कोचिंग संस्थान में जाते हो तो आपको जो है ना नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है ना आपको मिल जाएंगे। बहुत ही बढ़िया है। अब ऐसे बच्चे जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है उनको कोई भी नुकसान होने को है नहीं, उनका सपना जो है ना पूरा होगा, ठीक है ना। अब क्या है यह मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना, पैसे तो कितने मिलेंगे ये आपको पता चल गया, कैसे मिलेंगे, क्या इसकी एलिजिबिलिटी है और क्या क्या आपको करना पड़ता है और किस वर्ग को कितने मिलेंगे और किस किस को मिलेंगे, यह पूरी जानकारी जो है ना अभी हम देखते हैं। देखिए दोस्तों, मुख्यमंत्री अनुप्रति अनुप्रति कोचिंग योजना जो है ना वो सभी के लिए, समझिए, जैसे कि कोई यू पी एस सी कर रहा है उसके लिए भी है, कोई आर पी एस सी कर रहा है उसके लिए भी है, कोई यदि कांस्टेबल का एग्जाम के लिए कोचिंग में जाए उसके लिए भी है, पटवारी कर रहा है, कोई भी यदि आपका वो बी एड भी कर रहा है, टीचिंग की तैयारी भी कर रहा है ना, तो उसके लिए भी है। सबके लिए अलग अलग है। लेकिन फिलहाल तो हमें किसकी बात करनी है, आपके लिए जो कि टेंथ के बाद इलेवेंथ ट्वेल्थ में कोचिंग करने जा रहे हैं, वो सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उनकी ही हम बात करने वाले हैं। देखिए सबसे पहले बोल सकते हैं कि कौन कौन इसको लेने के हकदार है। तो S C, S T, O B C, M B C, ई डब्ल्यू एस और अदर्स में जितने भी आते हैं, अदर्स में जो है ना जनरल हो गया, इसके बाद जितने भी गवर्नमेंट सर्वेंट होते हैं उसका कुछ पे लेवल है, उस हिसाब से जो है ना वो सब आते हैं, ठीक है। ये आओगे पात्र, ठीक है। इसके बाद उनकी इनकम जो है ना कितनी होनी चाहिए, आठ लाख पर ईयर, एक साल की इनकम आठ लाख से कम होनी चाहिए। यदि आपके पास इनकम सर्टिफिकेट नहीं है तो आप बनवा लीजिएगा, ठीक है। यह आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। इसके बाद आपके टेंथ में मिनिमम परसेंटेज कितने होने चाहिए, ऐसे तो देखिए सिक्सटी थे, कोई सेवेंटी थे, लेकिन जो है ना सेवेंटी हम मान कर चलते हैं, ठीक है। सेवेंटी तो आपको चाहिए ही होंगे। अब ऐसा नहीं है कि आपके किसी के सेवेंटी वन है तो वो ये सोचने बैठ जाए कि मेरे तो आएंगे, ऐसा नहीं है, वो मेरिट निकलेगी। कैसे निकलेगी वो मैं अभी आपको बताऊंगा। इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ कि इसका जो है ना प्रोसेस क्या होगा। देखिए राजस्थान में सबसे पहली बात तो ऐसा नहीं है कि ये गवर्नमेंट बच्चों वालों के लिए ही है या फिर प्राइवेट वालों के लिए ही है, सभी के लिए है, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो। इसकी प्रोसेस ये होगी कि सी बी एस ई वाला जो भी बंदा है जिसने टेंथ पास की थी सी बी एस ई से, उसके जितने परसेंट हो गए ना उस परसेंट को पॉइंट नौ से गुणा किया जाएगा, ठीक है। जैसे कि मान लो सी बी एस ई बच्चे के किसी के परसेंट है नाइन्टी, ठीक है ना, मान लो नाइन्टी परसेंट है तो उसको पॉइंट नाइन से गुणा किया जाएगा, पॉइंट नाइन से गुणा किया जाएगा तो कितना हो जाएगा एट्टी वन परसेंट। तो उसके कितने गिने जाएंगे एट्टी वन परसेंट, ना कि नाइन्टी। और आर बी एस सी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना उनके परसेंटेज एज it is रखे जाएंगे, ठीक है ना। एज it is का मतलब यदि किसी के नाइन्टी है ना तो नाइन्टी ही गिने जाएंगे, समझ गए बात, ठीक है। साथ साथ ये सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो है ना फिफ्टी परसेंट गर्ल्स के लिए सीटें जो है ना रिजर्व रखी गई है। मतलब अगर चार हज़ार सीट है ना, चार हज़ार में से दो हज़ार तो जो है ना स्कॉलरशिप लड़कियों को देनी ही है, बाकी के दो हज़ार में जो है ना बाकी सब आएंगे। अब लड़कियां जो है ना जनरल की होगी, ओ बी सी की, एस बी सी की, ये सभी जो है ना होगी। मतलब फिफ्टी परसेंट तो गर्ल्स के लिए रिजर्व है, बात समझ गए, ठीक है। अब देखिए प्रोसेस क्या होगा। ये सब होने के बाद मान लो जैसे कि किसी के आ, निकाला जाएगा जिसके हाई परसेंट हो गए ना उस हिसाब से निकाला जाएगा। मान लो कि दो हज़ार चार हज़ार बच्चे हैं ना, चार हज़ार में फिफ्टी परसेंट तो लड़कियाँ आनी चाहिए, दो हज़ार तो लड़कियाँ आनी चाहिए, बाकी दो हज़ार लड़के आने चाहिए। तो इस हिसाब से जो है ना अलग अलग निकालने चाहिए निकलेंगे। जैसे कि एस सी में जो है ना, ठीक है ना, एस सी में जो है ना छः सौ चालीस सीट है, ठीक है, तो एस सी के छः सौ चालीस बच्चे ही लिए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद एस टी के चार सौ अस्सी बच्चे लिए जाएंगे, ओ बी सी के आठ सौ चालीस, एम बी सी के दो सौ, ई डब्ल्यू एस के चार सौ और दूसरे अदर से उनके चौदह सौ और चालीस। बात समझ लो, ये सभी सीटों का पैटर्न है, किसको कितनी कितने किस कैटेगरी में कितने बच्चे होंगे, ये आ गई कैटेगरी, ठीक है। अमाउंट जो है ना कितना मिलेगा ये आप पहले समझिए। अमाउंट की मैं बात करूँ ना तो यदि आप प्रतिष्ठित संस्थान में जाते हो, प्रतिष्ठित संस्थान आप समझिए जैसे एल एन हो गया, ठीक है, इसके बाद एच एन एस हो गया, ये सभी क्या प्रतिष्ठित है। मतलब प्रतिष्ठित का मतलब होता है कि वो संस्थान जो है ना जो आई I T J E है ना, मान लो आई I T के एग्जाम है, उसमें सौ में से जो टॉप हंड्रेड होते हैं ना पूरे ऑल इंडिया में, उस टॉप हंड्रेड में पांच बच्चे जो है ना उस कोचिंग के होने चाहिए, तो वो प्रतिष्ठित संस्थान है। तो एल एन तो देते ही होगा, रेजोनेंस भी देते ही है, इसका मतलब ये प्रतिष्ठित है। तो वहाँ पर यदि आप पढ़ने जाते हो तो वहाँ पर आपको सत्तर हज़ार दिए जाएंगे, दो साल में एक बार आपको दिए जाएंगे। और यदि उसको छोड़कर किसी दूसरी जगह जाते हो तो आपको पचपन हज़ार दिए जाएंगे। ये आपका कोचिंग फीस होगी, ये इतना दिया जाएगा, प्लस चालीस हज़ार खाने का यदि आप घर से दूर रहते हो तो। समझ गए, इतने आपको पैसे मिलेंगे। ठीक है, प्रोसेस तो वही होगी जिस हिसाब से मेरिट लिस्ट बनती है, चार हज़ार बच्चों को लेना तो उस हिसाब से लेते जाएंगे। मान लो नाइन्टी पे आगे ख़त्म होता है तो नाइन्टी से आगे आगे जितने बच्चे होंगे उन सबको मिलेगा। मान लो पचासी पे आके ख़त्म होता है तो पचासी से आगे जितने भी बच्चे होंगे उन सबको मिलेगा। ये प्रोसेस होगी। ठीक है, इतना आगे समझ में। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होंगे, जितना मुझे शायद पता उस हिसाब से आ, मैंने लिखा है, एक दो और डॉक्यूमेंट है मैं आपको पता करके बता दूंगा। लेकिन देखिए, आपको सबसे पहले चाहिए होगा मूल निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, टेंथ की मार्कशीट ऑब्वियसली आपको चाहिए होगी, इनकम सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा और पासपोर्ट साइज फोटो तो आपको चाहिए ही होंगे। ये सभी जो है ना डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होंगे। साथ ही साथ आप अपना जो है ना बोल सकते हैं राशन कार्ड भी साथ ही रखिएगा, वो भी काम आ सकता है। इतना आ गया। इसके बाद देखिए, मैंने क्या बोला था कि दूसरी जितने भी जितने भी एग्जाम्स हैं ना उनके लिए भी है। तो एक क्लैट एग्जाम होता है, आपको पता होगा लॉ के लिए, ये आर्ट्स वाले भी दे सकते हैं, ठीक है ना। तो ये क्लैट एग्जाम है उसके लिए भी आपको मिलेगा यदि आप कोचिंग करने जाते हो तो। वही बात है, प्रतिष्ठित संस्थान को चालीस हज़ार यदि उसमें बच्चा पढ़ने जाता है तो, और यदि दूसरे संस्थान में पढ़ने जाता है तो पच्चीस हज़ार उसको दिए जाएंगे, प्लस खाने का अगर घर से दूर रहता है तो चालीस हज़ार दिए जाएंगे खाने और रहने के। तो यह पूरी कोचिंग मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना है, बहुत ही अच्छी है। ऐसे बच्चे जिनका सपना बड़ा है लेकिन फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से वो उस सपने को पूरा नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए बहुत ही बहुत ही बढ़िया जो है ना यह स्कीम है। ठीक है, स्पेशली तो साइंस मैथ और बोल सकते हैं कि साइंस बायो वाले बच्चे हैं उनके लिए। तो आप बस तैयारी कीजिए, कोई टेंशन मत लीजिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। ऐसे ही और भी खबरों के लिए जो है ना चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और भी इसमें कोई आपको अपडेट होगी, कहाँ से करना है, कैसे फॉर्म भरना है, किस तरीके से करना है, आपको सब कुछ बताते रहेंगे। टेंथ आपने पास कर ली, मैंने आपको बोल रखा है कि आप टेंथ तक आप हमारे साथ थे, तो इलेवेंथ ट्वेल्थ भी हम जो है ना आपको गाइड आगे करते रहेंगे। ठीक है, thank you.